तो आज के इस Video में आपको बताने वाले हैं कि आपका Aadhaar card आपका voter id card से लिंक है कि नहीं, या फिर किसी का भी Aadhar card उनके voter id card से लिंक है कि नहीं। बहुत अच्छे से details में बताने वाले हैं, एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर। तो इस Video को लास्ट तक देखते रहिए, ठीक है। अब आपको आगे प्रोसेस क्या करना है कि इसके लिए आपको voters dot voters dot E C I dot G O V dot in के होम पेज पे आ जाना है। इस साइट का लिंक आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहीं पे आपको सबसे ऊपर में लॉगिन और साइन अप का ऑप्शन नज़र आएगा, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे आए हैं, आपका अकाउंट नहीं बना हुआ है यानी कि रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, तब आपको साइन अप पे क्लिक करना है और आगे का प्रोसेस करना है। और अगर आपका अकाउंट पहले से बना हुआ है तब आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे। साइन अप अगर आप करना नहीं जानते हैं तो इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में एक Video का लिंक मिल जाएगा, उससे आप हेल्प ले सकते हैं। तो चलिए हम सीधे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के लिए लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना होगा कि जो mobile number वहाँ पे फिलअप किए होंगे वो mobile number और ये कैप्चा आपको यहाँ पे फिलअप करना है, फिर आगे का प्रोसेस करना है। तो चलिए हम अपना mobile number password fill up कर दिए हैं। इसके बाद captcha small L U I N G four अगर सही होगा और अब हम रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे तो आगे का प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैप्चा वगैरह सब सही था, तो यहाँ पे ओ टी पी के लिए प्रोसेस हो रहा है। अब मेरे नंबर पे ओ टी पी आने वाला है, two three three one six three one six three. O T P submit करने के बाद हम वेरीफाई एंड लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आपका नाम शो होने लगेगा, यानी कि आप लॉगिन कर चुके हैं। लॉगिन करने के बाद आपको अब स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा आधार कलेक्शन का, ठीक है। उसी में एक ऑप्शन होगा बीच में फिल फॉर्म सिक्स बी, तो आपको simply fill form six B पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है। अब इसके बाद एक ऑप्शन आ जाएगा E P I C number का, यहाँ पे E P I C number fill करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि दो तीन दिन पहले मैं ये ट्राई कर रहा था, लेकिन यहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा था, कुछ ऑप्शन आ जा रहा था, यानी कि आगे का प्रोसेस हो ही नहीं रहा था, ठीक है। तो अगर आपके पास भी वो प्रॉब्लम आता है तो आप फिर से एक दो दिन बाद ट्राई कर सकते हैं। और अगर ये ऑप्शन आ जाता है E P I C number fill करने के लिए, तब तो Video में कंटिन्यू बने रहें, ठीक है। तो चलिए इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे जिनका भी voter id card यानी कि E P I C number का जांच करना है कि उनका Aadhaar card link है कि नहीं, उनका यहाँ पे voter id card number यानी कि E P I C number fill करना है। तो चलिए अभी आपको बता देते हैं कि अभी हम वैसा voter ID card number E P I C number fill करने वाले हैं जिनका कि Aadhaar card link है। तो इसके लिए हम यहाँ पे E P I C number fill कर देंगे और इसके बाद वेरीफाई एंड फिल फॉर्म पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि E P I C number already link, please try again with different E P I C. तो आपको फिर क्या करना होगा, इसका मतलब है कि उनका Aadhar card link है, ठीक है। अब आपको बताने वाले हैं कि वैसा हम E P I C number यहाँ पे फिलअप करने वाले हैं जिनका कि Aadhar link नहीं है। तो चलिए हम फिर से इस पर क्लिक कर लेंगे और एक डिफरेंट यहाँ पे E P I C number fill कर देंगे और इसके बाद वेरीफाई एंड फिल फॉर्म पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कि ऑलरेडी लिंक वाला जो ऑप्शन आ रहा था वो नहीं आया। इसका मतलब क्या है कि इनका जो Aadhar card है इनका voter id card से लिंक नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस तरह से आप चेक कर पाएंगे कि किसी के भी voter id card में उनका Aadhar नंबर लिंक है कि नहीं। आप जिनका भी चाहें उनका चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये video आपको पसंद आया ही होगा। तो video को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना होगा या फिर कुछ प्रॉब्लम्स है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.